Hello everyone, welcome to TET Buzzer Academy Abohar Punjab. अ, मैं Mithun Arora आप सभी का स्वागत करता हूं TET BUZZER के इस प्लेटफॉर्म पर। अ, जैसे कि साथियों आप सभी को मालूम है कि हिंदी साहित्य से संबंधित आपको जो है समय समय पर एमसीक्यू करवाए जाते हैं ताकि आपकी जो है हिंदी साहित्य से संबंधित जो है सभी कालों से जो आपको क्वेश्चन आने हैं, आने हैं जो आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे उनकी आपकी बखूबी से तैयारी हो सके, ठीक है। और इसी के साथ Master Cadre हिंदी के लिए आप जो हमसे संपर्क करना चाहते हैं या आप हमसे घर बैठे ऑनलाइन कोचिंग का माध्यम बनना चाहते हैं तो आप इन स्क्रीन पर जो आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं इन नंबरों के माध्यम से आप जो है हमें संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथियों आपसे जो है आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल जो कि हमारे चार काल हैं उनसे संबंधित जो है आपसे इन पर विचार विमर्श किया जाता है, यानी कि इनके जो क्वेश्चन है, जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उन पर विचार विमर्श किया जाता है और इसी से संबंधित आपको जो है एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो आप जो है इस लेक्चर को बड़े ही ध्यान से देखिए क्योंकि हमारा उद्देश्य यही होता है कि आपको जो है अधिक से अधिक आपकी तैयारी करवाई जाए ताकि आप जो है एग्जाम में जो है परीक्षा में आप अपनी सफलता को हासिल कर सके, ठीक है। और इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम जो है अब हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्न जिनको हिंदी साहित्य में एमसीक्यू आदि कहा जाता है तो उनके पर हम जो है विचार विमर्श करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं हमारे पहले प्रश्न की ओर जिसका हम शुभारंभ करने जा रहे हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन, ठीक है, उसके अलावा आप जो है हमारे ऑनलाइन कोचिंग का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप जो है इन नंबरों के माध्यम से हमें संपर्क कर स-, कर सकते हैं। साथ ही साथ आप सभी को मालूम है साथियों, जैसे कि हमारे पंजाब में जो है ईटीटी कैडर से जो है उनाठ सौ चौरानवे, मास्टर मिस्टर की इक्यालीस सौ पचासी और पीटीआई से संबंधित जो है 2000 पोस्टें, आर्ट एंड क्राफ्ट की 250 पोस्टें जो है अभी आ चुकी है, ठीक है। तो Master Cadre से संबंधित हो या ईटीटी से हो, पीटीआई से हो या आर्ट एंड क्राफ्ट से हो, अगर आप ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं, घर बैठे अपनी बखूबी तैयारी कराना चाहते हैं तो आप जो है इन नंबरों के माध्यम से हमें संपर्क कर सकते हैं। साथियों आपको जो है सभी प्रकार से, सभी प्रकार से आपको जो है अच्छी कोचिंग दी जाएगी, आपको अच्छी प्रेरणा दी जाएगी, जैसे कि आपको जो है लाइव और रिकॉर्डेड क्लासों के माध्यम से और आपको एमसीक्यू के माध्यम से जो है अच्छी तैयारी करवाई जाएगी ताकि आप जो है अपना जो है स्थान हासिल कर सकें, आप जो है गवर्नमेंट जॉब में जो है आप जा सके, ठीक है। आपको अच्छी तैयारी करवाने के लिए ही हम जो है आपके लिए जो है इस विभिन्न प्रकार के एमसीक्यू लाइव रिकॉर्डिंग क्लास से आपको पुरजोर जो है आपके साथ जो है समर्थन किया जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ जो है हम चलते हैं आगे। हमारा जो हिंदी साहित्य से संबंधित है पहला क्वेश्चन, उसका हम शुभारंभ करने जा रहे हैं, ठीक है। जैसे कि हमने पहले भी आपको बतलाया कि हमारा जो है इस करा इस क्रम को जो है हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक आपकी जो है बिल्कुल तैयारी ना हो जाए, आप जो है आप जो है सफलता को हासिल ना कर ले। हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य यही है। तो हम सबसे पहला क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। हमारे सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मैथिली शरण गुप्त की कौन सी रचना नायिका प्रधान नहीं है। अब हमने ये बताना है कि इनमें से वह कौन सी रचना है जिसमें नायिका जो है वो प्रधान नहीं है, है ना, जो कि उसमें नायक प्रधान होगा। अगर नायिका प्रधान नहीं है तो प्रधान कौन होगा? नायक। वो कौन सी है? तो चलते हैं, ए ऑप्शन में हमारे पास है यशोधरा, बी में हमारे पास है पंचवटी, सी में हमारे पास है साकेत और डी में हमारे पास है विष्णु प्रिया। तो कौन सी रचना है जो कि जिसमें नायिका प्रधान नहीं है, ठीक है, वो कौन सी रचना है? तो यशोधरा, इसमें यशोधरा में जो है नायिका प्रधान है, साकेत में उर्मिला है, विष्णु प्रिया में जो है इसमें भी नायिका प्रधान है। तो इसी प्रकार से जो हमारी एक रचना बचती है वो है बी। बी ऑप्शन में हमारे पास है पंचवटी। पंचवटी में जो है लक्ष्मण जो है, लक्ष्मण को जो है मुख्य नायक है। लक्ष्मण क्या है इसमें? मुख्य नायक दिखलाया गया है। पंचवटी जो है वो जो है 1925 के करीब प्रकाशित हुई थी, है ना, पंचवटी। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है जी। साकेत जो है, साकेत महाकाव्य है। साकेत क्या है? महाकाव्य है, ठीक है। साकेत जो है महाकाव्य है और साकेत में जो है बारह सर्ग हैं, ठीक है। साकेत जो है महाकाव्य है और इसमें कितने सर्ग हैं? बारह सर्ग हैं, ठीक है। और साकेत किस पर आधारित है? उर्मिला पर। उर्मिला का वीर वर्णन, उर्मिला का वीर वर्णन जो है दिखलाया गया साकेत में। साकेत जो है महाकाव्य है, बारह सर्ग है साकेत में, ठीक है। इसी के अलावा हमने जो क्वेश्चन देखना था हमारा वो ये था कि नायिका प्रधान नहीं है, तो नहीं है पंचवटी, लक्ष्मण मुख्य नायक है इसमें, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है जी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निराला का जन्म कहां हुआ? कहां हुआ जी निराला का? A Uttar Pradesh, B Orissa, C Bihar, D Bengal. तो कहां पर हुआ जी? बंगाल में। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। निराला का जन्म कहां हुआ? बंगाल में।
ये कान्य कुब्ज कुल कलांकार खाकर पत्तल में करते छेद, संबंधित पंक्ति है। सरोज स्मृति से है, बी तुलसीदास से है, सी वीणा से है या डी गीतिका से है। ये कान्य कुब्ज कुल कुलांगाकार खाकर पत्तल में करते छेद, तो ये कहां से है? तो ये साथियों हमारी है, हमारा पास जो ऑप्शन है ए, हमारे पास ऑप्शन है ए सरोज स्मृति। तो सरोज स्मृति जो है निराला की रचना है। 18 वर्षीय पुत्री, 18 वर्षीय पुत्री निराला की, 18 वर्षीय पुत्री निराला, 18 वर्षीय पुत्री, सॉरी, 18 वर्षीय पुत्री सरोज, सरोज की मृत्यु पर रचना की, है ना, मृत्यु पर रचना की। और यह है संसार का या हिंदी साहित्य का प्रथम शोक गीत है, शोक गीत है। ठीक है जी। सरोज स्मृति जो है ये उसकी लाइन है, उसकी पंक्ति है, तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस है, आदिकालीन साहित्य जो है उसका प्रमुख रस क्या है? ए शांत रस है, बी हास्य रस है, सी करुण रस है या डी वीर रस है। तो आदिकालीन साहित्य का जो प्रमुख रस है वो साथियों क्या है? तो इसके हिसाब से आदिकालीन साहित्य का जो प्रमुख रस है वो है वीर रस। क्यों? क्योंकि इसमें जो है रासो साहित्य लिखे गए गए, ठीक है। और आदिकालीन, आदिकाल की शैली कौन सी थी? कौन सी थी? डिंगल और पिंगल, ठीक है। आपको अगर शैली पूछ ले तो डिंगल पिंगल, आपको जो अगर वो भाषा पूछ ले, ठीक है, फिर ब्रज। क्योंकि बहुत बार साथियों ये हुआ है कि एक बार एग्जाम में ऐसा हुआ कि उन्होंने भाषा पूछी थी, तो भाषा तो ब्रज है जी, ठीक है। तो डिंगल पिंगल क्या थी? शैली थी, तो भाषा ब्रज का अधिक उस समय प्रचलन था, ठीक है। तो इसके हिसाब से हमारा जो ऑप्शन है सही वो वीर रस है, ठीक है। चलते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मुसलमान अनुयायी कबीर दास को किनका शिष्य मानते हैं? मुसलमान जो अनुयायी हैं वो कबीर दास जी जो है उनको उनको जो है किनका शिष्य मानते हैं? ए शेख तकी का, बी रज्जब का, सी मुइद्दीन चिश्ती का या डी नूर मोहम्मद का। तो किसका मानते हैं? शेख तकी का। ठीक है जी, शेख तकी का जो है कबीर दास जी को उनका, कबीर दास जी है उनका शिष्य माना गया है किसका? शेख तकी का। माना किन्होंने? मुसलमानों ने। मुसलमानों ने जो है कबीर दास को शेख तकी का अनुयायी माना है, शिष्य माना है। कबीर दास जी के समय किसके समकालीन थे? कबीर दास के समय शासन किसका था? शासक कौन थे? शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी, ठीक है, शेरशाह सूरी जो थे वो कबीर दास जी के, sorry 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 Sher Shah Suri नहीं है यहाँ पर, सिकंदर लोधी, ये वो जायसी के रह गया, सिकंदर लोधी। सिकंदर लोधी जो थे इसके समय के शासक मानेंगे कबीरदास जी के। आप सभी को मालूम है कबीरदास जी का जो जन्म है, कबीरदास जी का जन्म वो तेरह सौ अट्ठानवे में हुआ, ठीक है। इसके अलावा इनकी भाषा जो है उसे पंचमेल खिचड़ी, पंचमेल खिचड़ी या डिंगल पिंगल भाषा कहा जाता है। डिंगल पिंगल, पंचमेल खिचड़ी, डिंगल पिंगल आदि भाषा कहा जाता है, ठीक है। और तेरह सौ अठानवे में जन्म हुआ था। इनकी रचनाएं साखी, सबद और रमैणी, ये इनकी रचनाएं मानी गई हैं, साखी, सबद, रमैणी। कवि कुल कल्पतरु में रचनाकार कौन है? कवि कुल कल्पतरु, तो कवि कुल कल्पतरु के रचनाकार कौन है? ए देव जी हैं, बी केशवदास हैं, सी चिंतामणि है या डी भिखारी दास हैं। तो कवि कुल कल्पतरु के रचनाकार कौन है, ये हमने जानना है कि कवि कुल कल्पतरु के रचनाकार कौन है, तो वो है चिंतामणि। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, चिंतामणि। आचार्य शुक्ल ने चिंतामणि को रीतिकाल का प्रवर्तक माना है, रीतिकाल का प्रवर्तक माना है। आचार्य शुक्ल ने चिंतामणि को रीतिकाल का प्रवर्तक माना है। तो जो हमारा सी ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर है चिंतामणि। ठीक है जी, तो चलते हैं जी आगे।
इतिवृत्तात्मकता किस काव्य गुण की प्रमुख विशेषता है? इतिवृत्तात्मकता ए भारतेंदु युग, बी द्विवेदी युग, सी शुक्ल युग या डी छायावादी युग। तो इतिवृत्तात्मकता सभी को मालूम है कि द्विवेदी युग की ये जो है विशेषता है, ठीक है जी, द्विवेदी युग की विशेषता है, ठीक है, इतिवृत्तात्मकता। और द्विवेदी युग जो है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, द्विवेदी के नाम पर है जी, ठीक है। और जो है ये जो है 1900 से 1920 तक माना गया है, 1900 से 1920 तक, ठीक है। द्विवेदी काल में जो आ, कह सकते हैं हम कि मुख्य पत्रिका थी तो वो थी सरस्वती पत्रिका, जो कि कहते हैं कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी 1903 से लेकर 1920 तक जो है इस पत्रिका के संपादक कार्य रहे थे, ठीक है, सरस्वती पत्रिका के। तो इसी के साथ जो इतिवृत्तात्मकता है वो द्विवेदी युग की जो है प्रमुख विशेषता है। हिंदी की पहली छायावादी कविता मानी जाती है, तो हिंदी की पहली छायावादी कविता कौन सी है? ए जूही की कली, बी हेमंत, सी प्रथम प्रभात और डी प्रथम रश्मि। तो हिंदी की पहली छायावादी कविता मानी जाती है, तो हिंदी की पहली छायावादी कविता कौन सी है? तो आप सभी को मालूम है कि हिंदी की सबसे पहली छायावादी कविता किसे माना गया है, तो वो माना गया है सी ऑप्शन में हमारे पास है झरना। पहले हमारे जूही की कली, बी हेमंत और प्रथम रश्मि। तो सही आंसर जो है वो है हिंदी की पहली छायावादी कविता जो माना गया है झरना, जिसे प्रथम प्रभात से पहले नाम से छापा गया था, फिर ये नाम झरना था, ठीक है। झरना जो है वो 1918 में प्रकाशित हुई, ठीक है। और झरना काव्य कृति जो है वो जयशंकर प्रसाद की है, ठीक है। कहा जाता है कि 1918 में झरना जब प्रकाशित हुई झरना, तो वहीं से जो है, वहीं से जो है छायावाद का युग का आरंभ माना जाता है। कुछ लेखकों ने छायावाद का युग आरंभ जो है वो झरना से माना 1918 से, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है जी। इसमें से, इनमें से बच्चन द्वारा रचित काव्य ग्रंथ है ए त्रिधारा, बी मृग और तृष्णा, सी वंशी और मादल, बुद्ध और नाचगर। तो इनमें से बचप, जो बच्चन जी द्वारा रचित है वो है बुद्ध और नाचगर। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, बुद्ध और नाचगर। तो हरि, यो जो बच्चन जी हैं ये हरिवंश राय बच्चन जी हैं, है ना। तो हरिवंश राय बच्चन जी जो है हरिवंश राय बच्चन। तो हरिवंश राय बच्चन जी जो है वो हालावाद, हालावाद के प्रवर्तक हैं, हालावाद के प्रवर्तक माने गए हैं। ये भी एग्जाम में बहुत बार प्रश्न पूछा गया है कि हालावाद के प्रवर्तक कौन है। तो हालावाद के प्रवर्तक कौन है? तो हालावाद के प्रवर्तक है हरिवंश राय बच्चन। इनकी रचनाएं हैं मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, ठीक है। तो इस प्रकार से इन्होंने रचना की, इसी कारण इन्हें जो है हालावाद के प्रवर्तक कहा जाता है। तो हरिवंश राय बच्चन की रचना है बुद्ध और नाचघर, तो डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। आदि काल को किस सिद्ध शांत युग कहा गया है? तो ए राहुल सांकृत्यायन ने, बी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, सी डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने, डी जॉर्ज ग्रियर्सन ने। तो आदिकाल को सिद्ध समांत युग किसने कहा? ए ऑप्शन में हमारे पास है राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन ने जो है आदिकाल को जो है सिद्ध समांत युग कहा। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा? वीर गाथा युग, वीर गाथा काल या वीर गाथा युग, ठीक है। वीर गाथा काल किसने कहकर पुकारा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, ठीक है। तो इसी कारण जो है डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने चारण काल कहा, ठीक है। डॉक्टर वर्मा ने चारण काल कहकर इसे पुकारा। तो आदिकाल को सिद्ध समांत युग कहा राहुल संस्कृत ने, तो ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है जी, ठीक है। चलते हैं जी आगे। अंगद पेज किसकी रचना, सॉरी अंगद पेज की रचना किसने की? तो ए नाभा दास ने, बी रणधीर दास ने, सी ईश्वर दास ने, डी मलूक दास ने। तो अंगद पेज किसकी रचना है साथियों? आप सभी को मालूम है अंगद पेज जो है ईश्वर दास की रचना है, ईश्वर दास की रचना है अंगद पेज। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, ईश्वर दास। हालावाद के प्रवर्तक कौन है? ये मैंने आपको अभी बताया कि हालावाद के प्रवर्तक कौन है। A Bhagwati Charan Verma, B Harivansh Rai Bachchan, C option में हमारे पास है बालकृष्ण शर्मा नवीन और डी, डी में है नरेंद्र शर्मा। तो हालावाद के प्रवर्तक कौन माने गए हैं? हरिवंश राय बच्चन। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, हरिवंश राय बच्चन जो है वो हालावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। हरिवंश राय बच्चन जो है हालावाद के प्रवर्तक माने गए हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है जी।
ठीक है जी, तो ये था हालावाद के प्रवर्तक हरिवंश राय बच्चन जी। इसी के साथ साथियों, अगर आप जो है एक बहुत ही आसान सा काम कर सकते हैं, ठीक है, आप जो है हमारे फ्री व्हाट्सएप ग्रुप का अगर हिस्सा बनना चाहते हैं, ठीक है, तो आपने एक बहुत ही आसान सा काम करना है कि आपने सबसे पहले अपना नाम जो है वो टाइप करना है, फिर उसके बाद आपने पेपर टाइप करना है भी जिस पेपर की आप तैयारी करना चाहते हैं, ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं, घर बैठे ही अपनी अच्छी तैयारी करना चाहते हैं, सफलता को हासिल करना चाहते हैं, तो आपने जिस पेपर की आपने तैयारी करनी है उस पेपर का जो है आपने नेम जो है वो अपने टाइप करना है। पेपर टाइप करके आपने क्या करना है, उसके तत्पश्चात आपने सिटी यानी कि अपने शहर का नाम, जिस शहर से आप जो है संबंधित हैं, या अगर आप किसी गांव से भी संबंधित हैं फिर भी कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आप उस अपने गांव का नाम भी जो है टाइप कर सकते हैं। फिर आपने क्या करना है, मेल और फीमेल जेंडर आपने जो है वो भी टाइप करना है। ये सब आपने टाइप करने के तत्पश्चात आपने जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहे हैं, इन नंबरों के माध्यम से आप जो है संपर्क कर सकते हैं और नंबरों के माध्यम से आप जो है मैसेज भी कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो है आप किसी भी सब्जेक्ट, जो मैंने आपको पहले बताया, अगर आप किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी विषय से अगर आप संबंधित हैं, चाहे वो पंजाबी है, हिंदी है, एसएसटी है, तो आप किसी भी सब्जेक्ट से अगर संबंधित हैं और वो सभी प्रकार की आप जो है हमसे कोचिंग ले सकते हैं, ऑनलाइन कोचिंग ले सकते हैं घर बैठे ही। क्या आपके इसके लिए आपको जो है लेक्चर, लाइव लेक्चर दिए जाएंगे, आपको रिकॉर्डेड क्लासें जो है आपको दी जाएंगी। ठीक है, आपको कंप्लीट सिलेबस जो है आपको तक बिल्कुल जो है आपको करवाया जाएगा ऑनलाइन कोचिंग के माध्यम से। और फिर आपको जो है जो आपके विषय हैं, जो जैसे कि पंजाबी है, हिंदी है, इसके अंदर जो आपके जो टॉपिक वाइज जो है आपके जो थ्योरी है, टॉपिक वाइज थ्योरी, वो भी आपको करवाई जाएगी। साथ ही साथ आपको जो है टॉपिक वाइज आपको एमसीक्यू भी करवाए जाएंगे। एमसीक्यू करवाने का ये कारण ये है कि आपकी जो है अच्छी तैयारी हो जाती है, उससे आपको ये भी ज्ञात हो जाएगा कि किस प्रकार गत परीक्षाओं में आपको प्रश्न देखने को मिले और आगे आपको किस प्रकार के प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, और इससे आपकी अच्छी तैयारी भी हो सकती है। अगर फिर भी आप, आप अगर आप हमारा जो है फ्री डेमो देखना चाहते हैं, यानी कि ऑनलाइन कोचिंग का माध्यम बनने से पहले आप जो है हमें हमारी क्लास को जो है देखना चाहते हैं, हमारा डेमो देखना चाहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि TET BUZZER ऐप को जो है आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। तत्पश्चात आप हमारा फ्री डेमो देख सकते हैं। उसके पश्चात आप जो है हमारा ऑनलाइन कोचिंग जो है ये उसे आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर, जो कि हमारा अगला प्रश्न है, जो थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, वो हमसे क्या कहता है कि जैसे कि हिंदी आलोचना का इतिहास कौन से काल से माना जाता है? हिंदी आलोचना का इतिहास कौन से काल से माना जाता है? ए भक्ति काल से, बी आदि काल से, सी वीर गाथा काल से, या डी आधुनिक काल से। तो किससे माना जाता है साथियों कि हिंदी आलोचना का इतिहास का काल कौन सा जो है किस काल से माना जाता है? तो ये आपको साथियों माना जाता है आधुनिक काल से। आधुनिक काल से जो है हिंदी आलोचना का इतिहास काल माना जाता है। तो डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है जी। उसके तत्पश्चात हमारे पास क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में चंद्रबरदाइयों चंद्रबरदाई को छप्पियों का राजा कहा गया है? तो वह कौन सा ग्रंथ है? ए शिव सिंह सरोज में, बी पृथ्वीराज रासों में, सी मुंज रासों में, या इनमें से कोई नहीं। तो छप्पियों का राजा चंद्रबरदई को किस किस ग्रंथ में कहा गया है? छप्पियों का राजा किस ग्रंथ में कहा गया है? तो वो कहा गया है शिव सिंह सरोज में। शिव सिंह सरोज में कहा गया है छप्पियों का राजा। किसे कहा गया है? चंद्रवरदई को। और शिव सिंह सरोज रचना किसकी है? शिव सिंह सेंगर की। शिव सिंह सेंगर की रचना है, ठीक है जी, शिव सिंह सरोज। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। शिव सिंह सरोज में जो है चंद्रवरदई को छप्पियों का राजा कहा गया है, ठीक है। तो ए ऑप्शन राइट आंसर है जी। रामचरितमानस से किस संवाद का संबंध नहीं है? अब इनमें से कौन सा है जो कि रामचरितमानस से संवाद नहीं है? तो वह कौन सा संवाद है? तो ए शिव पार्वती संवाद, बी राम सीता संवाद, सी याज्ञवल्क्य भरद्वाज संवाद, या डी काक विष्णु गरुड़ संवाद। तो रामचरितमानस में कौन सा संवाद नहीं है? राम सीता का संवाद नहीं है। बाकी जो शिव परवा शिव पार्वती संवाद है वो भी है, या याज्ञवल्क्य संवाद वो भी है, काकभूषुंडी गुड़ संवाद वो भी है। तो सी सॉरी सो बी अब जो ऑप्शन है बिल्कुल राइट ऑप्शन है हमारी। ललित ललाम किसका ग्रंथ है? तो ललित ललाम किसका रहता है? ए जसवंत सिंह का, बी भूषण का, सी मतीराम का, या डी पद्माकर का। तो ललित ललाम जो है मतीराम की रचना है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। ललित ललाम जो है मतीराम की रचना मानी गई है। द्विवेदी युग का नामकरण किया गया है, जो द्विवेदी युग का जो नामकरण है वो किस पर किया गया है? ए हजारी प्रसाद द्विवेदी के नाम पर, बी शांति प्रिय द्विवेदी के नाम पर, या महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर, या डी सोहनलाल द्विवेदी के नाम पर। आप सभी को मालूम है द्विवेदी युग जो है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर है। ये 1900 से 1920 तक का है, ठीक है। कुछ लोग इसको 1918 भी मानते हैं क्योंकि 1918 में झरना नामक काव्यकृति के कारण। स्नेह निर्जर बह गया रेत जो तन रह गया, उपरोक्त गीत किस कवि का है? स्नेह निर्जर बह गया, ठीक है, रेत जो तन रह गया। तो ए जयशंकर प्रसाद जी का है, बी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का है, ठीक है जी, और या सी नरेंद्र शर्मा का है, या डी डॉक्टर रामकुमार वर्मा का है। तो ये किसका है? तो आप सभी को मालूम है ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का। निराला जी का गीत है ये, स्नेह निर्जर बह गया रेत जो तन रह गया। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, निराला जी। और निराला जी ने जो है हिंदी साहित्य में जो है मुक्त छंद की रचना की, जिसको रबड़ छंद, केचुआ छंद कहा जाता है, केचुआ छंद भी कहा जाता है। ठीक है जी, चलते हैं जी आगे, हमारा बी ऑप्शन हमें मिल चुका है। कला और बूढ़ा चांद किस विधा की रचना है? ए संस्मरण है, बी उपन्यास है, सी काव्य है, या डी निबंध है। तो कला और बूढ़ा चांद क्या है? तो कला और बूढ़ा चांद क्या है? काव्य है। कला और बूढ़ा चांद क्या है? काव्य है। कला और बूढ़ा चांद काव्य की रचना है, काव्य कृति है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है जी। गोरखबाणी नाम पुस्तक के संपादक हैं गोरखबाणी, ए हजारी प्रसाद द्विवेदी, बी में हमारे पास है भागीरथ मिश्र, सी डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्तवाल, इनमें से कोई नहीं। तो गो, गोरखबाणी किसकी रचना मानी गई है? तो डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्तवाल की। गोरखबाणी किसकी रचना है? डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्तवाल की रचना मानी गई है। तुलसीदास द्वारा शारीरिक पीड़ा से मुक्ति हेतु लिखा गया ग्रंथ है। A Ramlala Nachhu, B Hanuman Bahuk, C Varbe Ramayan, D Vinaya Patrika. तो इनमें से तुलसीदास की रचना कौन सी है जो कि उन्होंने शारीरिक पीड़ा यानी कि कहा जाता कि अपने बाहु की पीड़ा यानी कि बाजू जिसको बोलते हैं उसकी पीड़ा होने के कारण उन्होंने किसकी रचना की थी? हनुमान बाहुक। बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है साथियों, हनुमान बाहुक। तुलसीदास का जन्म कब हुआ? तो ये हुआ था 1932 में, सॉरी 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 1532 में, ठीक है, 1532 में। तो उसके बाद जो है 1532 में इनका जन्म हुआ। इनका जो है रामचरितमानस है वो महाकाव्य है, क्योंकि ये बार बार बहुत बार पूछा गया है, फेमस है इनका, काफी प्रसिद्ध है, महाकाव्य है रामचरितमानस और सात कांड है जी इसमें, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। तो हमें हमारा आंसर मिल चुका है, तुलसीदास द्वारा शारीरिक पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए इन्होंने हनुमान बाहुक की रचना की थी। अब आते हैं निम्नलिखित में से ज्ञान दीप का रचनाकार कौन है? निम्नलिखित में से ज्ञान दीप का, तो ए उस्मान है, बी काशिम शाह है, सी नूर मोहम्मद या डी शेख नबी। तो इसमें से ज्ञान दीप का रचनाकार कौन है जी? तो ज्ञान दीप के जो रचनाकार हैं वो है शेख नबी।
ठीक है जी, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। शेख नबी जो है वो ज्ञान दीप के रचनाकार माने गए हैं। स्थूल के प्रति सुषम का विद्रोह किस युग की कविता के लिए कहा गया है? तो किस युग की कविता के लिए कहा गया है स्थूल के प्रति सुषम का विद्रोह? तो ए छायावाद, बी नई कविता, सी प्रयोगवाद या डी प्रगतिवाद। ये तो किसके लिए कहा गया जी? स्थूल के प्रति सुषम का विद्रोह। तो ये कहा गया है स्थूल के प्रति सुषम का विद्रोह, ये कहा गया है हमारे छायावाद के लिए। छायावाद के लिए कहा गया है स्थूल के प्रति सुषम का विद्रोह। तो छायावाद के लिए ये किसने कहा? तो ये कहा नगेंद्र जी ने। नगेंद्र जी ने कहा, ठीक है, छायावाद का जो समय है वो 1918 से 1936 और कहीं कहीं हमें 1920 से 1938 भी मिलता है, ठीक है। तो छायावाद जो है वो स्थूल के प्रति सुषम का विद्रोह है, ये डॉक्टर नगेंद्र ने कहा, डॉक्टर नगेंद्र ने कहा। निम्नलिखित में से कौन से व्याकरण ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित है? कौन सा है? ए राहुलवेल, बी उक्ति व्यक्ति प्रकरण, सी वर्णरत्नाकर, डी कुवलयमाला। तो कौन सा है वो? वो है हमारे पास उक्ति व्यक्ति प्रकरण। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है जी। पंत का काव्य संग्रह नहीं है। अब इनमें से हमने पंत का जो है काव्य संग्रह माना है कि वह कौन सा नहीं है, तो ए युगवाणी, बी ग्राम्य, सी परिमल और डी पल्लव। तो इनमें से कौन सा है जो कि पंत का काव्य संग्रह नहीं माना गया है? तो वो है परिमल। परिमल जो है वो पंत का काव्य संग्रह नहीं है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है, पंत का काव्य संग्रह नहीं है तो वो है परिमल। ठीक है साथियों, ये थे आपके 25 क्वेश्चन, बड़े ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके लिए हम जो क्रमानुसार लेकर आ रहे हैं सीक्वेंस में, जिस प्रकार से आपकी तैयारी भी अच्छे से हो सक, हो सके। ठीक है, तो इसी के साथ साथियों आप जो है हमें टेलीग्राम पेज पर भी, चैनल पर भी जो है आप हमें जो है ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमें जो है इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, साथ साथ आप फेसबुक पेज पर भी हमें जो है फॉलो कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो है आप जो है अधिक से अधिक इस वीडियो को जो है शेयर कीजिए। ठीक है, और इसी के साथ आप जो है आप सभी को बताया कि जैसे कि आप फ्री व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं कैसे, जैसे कि आपको बताया गया था अपना नेम, सिटी, कोर्स, मेल या फीमेल आपने टाइप करना है और बड़ा ही आसान सा काम है कि आपने जो है हमें अपने अब जो है आपको स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहे हैं, इनके माध्यम से हमें जो है जो है मैसेज कर देना है और आप जो है एक फ्री व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बन जाएंगे। ठीक है, और अगर आप हमारा फ्री डेमो डेमो देखना चाहते हैं तो आप जो है प्ले स्टोर से जो है जो है आप इस ऐप को जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ जो है आप जो है निरंतर जो है इस प्रयास को जो है आप हमारे लिए जो आप कर रहे हैं कि आप इनको जो है अधिक से अधिक शेयर कीजिए। साथ ही साथ जो है ये क्वेश्चन जो होते हैं जो भिन्न भिन्न कालों से हैं आपके लिए बनाए गए हैं ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो सके, ठीक है जी। तो इसी के साथ मैं अब अपनी वाणी को जो है विराम देना चाहूँगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ, ठीक है जी। तब तक के लिए जी धन्यवाद।